नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आप सभी का स्वागत है। भारतीय संस्कृति में क्या खूब कहा गया है कि यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, अर्थात जहां नारी की पूजा की जाती है, उसका सम्मान किया जाता है, वहां देवताओं का वास होता है। लेकिन इस देश में एक जिला ऐसा भी है जहां नारियां खुले आम बिक रही हैं। हम बात कर रहे हैं Madhya Pradesh में स्थित शिवपुरी जिले की, जहां पत्नी किराए पर मिलती है। लड़कियों की कीमत चाल ढाल देख कर लगाई जाती है। हैरानी की बात तो ये है कि ये प्रथा भी घर वालों के सामने होती है, जिसमें लड़की या महिला के परिजनों को भी सभी बातें मालूम होती हैं, जिसका बाकायदा एग्रीमेंट किया जाता है। देखिए ये रिपोर्ट। Madhya Pradesh के शिवपुरी जिले में हर साल लड़कियों को किराए पर देने के लिए मंडी सजती है। यह कुप्रथा आज भी चल रही है। घड़ीचा प्रथा के नाम से इसे जाना जाता है। इसमें दूर दूर से खरीदार भी आते हैं। जिसे जितने समय के लिए लड़की चाहिए वो उसे ले जा सकता है। कई लोग एक साल के लिए महिला को अपने साथ ले जाते हैं, वहीं एक साल उसे अपनी बीवी के तौर पर रखता है, बाद में उसे वापस छोड़ दिया जाता है। लड़कियों को ले जाने के लिए आज भी इस गांव में मंडी लगती है। कोई पंद्रह हजार में ले जाता है तो किसी का सौदा पचास हजार से ऊपर लगाया जाता है। इस मंडी में दूर दूर से खरीदार लड़कियों या महिलाओं को लेने आते हैं। यहाँ आने वाले लोग महिलाओं और लड़कियों की चाल ढाल और खूबसूरती को देखकर सौदा करते हैं। इसके बाद एक साल के लिए उसकी शादी कराकर विदाई की जाती है। अब प्रशासन के खौफ के कारण यह दबे छिपे ही चलती है। हालांकि लड़कियों के परिजन अपनी खुशी से साल भर के लिए दूसरे पुरुषों को किराए पर दे देते हैं। इसमें यह कुंवारी लड़कियां भी हो सकती हैं या किसी की पत्नी भी हो सकती है। दरअसल यह कुप्रथा ही है जिसे लोग छोड़ना ही नहीं चाहते। इन महिलाओं को एक साल के लिए देने से पहले एक साल का एग्रीमेंट होता है। इसके लिए दस रुपए से लेकर सौ रुपए तक के स्टाम्प पर दोनों पक्ष साइन करते हैं। एग्रीमेंट की शर्तें लिखी जाती हैं। इसके बाद ही अपने घर की लड़कियों को सौंपा जाता है। एक साल के एग्रीमेंट पर जाने वाली महिलाओं को यदि पुरुष ज़्यादा समय भी रखना चाहता है तो उसे अतिरिक्त पैसा देकर एग्रीमेंट बढ़ाया जाता है। खास बात यह है कि किराए पर दी जाने वाली लड़की से शादी करना ज़रूरी होता है। देश में कई प्राचीन प्रथाएं हैं जो आज भी चल रही हैं। आज जब महिलाओं को आगे बढ़ने और उनके अधिकारों के लिए कानूनी मान्यताएं दी गई हैं, उन्हें बराबरी का दर्जा दिया जा रहा है, ऐसे में यह प्रथा सभी को झकझोर कर रख देती है। महिला सशक्तिकरण के बीज बोए जाने के बाद भी आज इस तरह की कुप्रथा के कारण महिलाएं अपने शोषण से आज़ाद नहीं हो पा रही। किराए पर पत्नी, यह शब्द आपको हैरान कर देगा, लेकिन सच है कि एक साल के लिए कुछ रकम देकर आप दूसरों की बीवी, बहू या बेटी को किराए पर ले जा सकते हैं। दशकों पुरानी यह कुप्रथा आज भी Madhya Pradesh के एक जिले में चल रही है।